सब्सक्राइब करें तो आप को इसके आंसर्स भी डिसकस करें तो जाएब करनें गर्ट कुछीन है आप अनिक एक्टमि पर आपको कर लीजिये डाउनलोड और वहां पर सर्च कीजिएगा च्पीज़ और search करते ही मेरी profile में आकर follow जरूर करीजेगा ताकि आपको यहाँ पर मेरे notifications मिलते रहें और आज मैंने distance, speed और time वाला जो course था launch कर दिया है आप इसको जरूर देखिए ठीक है ताकि अगर आपकी shift में आये तो आप कर पाऊ आपको पता, already दो shift में आ चुका है इसलिए मैंने link share कर दिया था, community tab में वहाँ से आप देख सकते हैं review जरूर कीजेगा कि आपको course कैसे लग रहे है so चलो समझते है learners के analysis कि paper 1 ठीक था बर थोड़ा सा वो time scrolling करने में इनको issue आया so again paper, जो questions थे directly hit इनको कर गए क्योंकि सारा कुछ मैंने class में करवाया हुआ था so this is really easy and good paper अच्छा paper था, वो ऐसे बहुत अच्छा paper था general awareness आई थी, वो मैं आपके साथ भी discuss करती हूँ so आज के paper का analysis है कुछ इस तरीके से RC जो थी, वो easy थी, only scrolling वाला issue था उपर नीचे करने में दिक्कत हो थी, otherwise RC easy थी DI, missing DI आया, जिसके अंदर calculate करनी थी percentage और वो वही DI आया था, जो मैंने एक 1 rupee की class में भी करवा दिया था data interpretation की जो special class ली थी मैंने और plus courses में भी करवाया था, ठीके और उपर से मैंने 20 quiz course में भी दिया हुआ था इसके अंदर यही था कि जितने number of student pass, number of student fail वाला question करवाया था ना मैंने आपको वो वाला DI आया आ गया था, ठीके और फिर ICT easy था, इसके अंदर minus 23 का tools compliment निकालना था और tools compliment निकालके यह answer आ रहा है, आप यह check कर लेना 01001 करके आ रहा है, और फिर inductive reasoning के उपर question था reasoning easy थी, slogism के अंदर, अच्छा था question एक slogism का था और जो square of opposition है, उसका question था कि contradictory find करो तो contradictory के लिए वो pairs find करने थे, ठीके, option में से na pairs find करने कि कोनकों से एक दूसरे के साथ contradictory होंगी, वो भी बहुत easy question था और एक journal of illness का question था कि सबसे यदा water कौन सी वली industry में use होता है तो according to me, thermal industry में सबसे यदा water use होता है तो आप अपना check कर लेना, क्योंकि आपको पता है, इंडिया में सबसे यदा water सबसे number one पे use हो रहा है agriculture, लेकिन उसमें agriculture का option नहीं दिया था तो फिर जितने options थे, उसमें से thermal बनता है ठीके, फिर teaching, research, reasoning का portion उसमें ज़्यादा था आज के paper में, पार्ट शाला, portal किसने, कौन चला रहा है ये question था, तो उसमें NCRT answer आ जाना था इस type से पूरे questions थे ठीके friends, मैंने आपको कुईतने answer बता दिया एक ICT के question का answer बता दिया और contradictory और समझा दिया मैंने कैसे करना था, thermal power plant बता दिया और पार्ट शाला, NCRT वाला, ठीके इसके लाब और दिखते है Now, as per learners on YouTube and all जो भी मेरे five courses वाले courses में थे उनके recording सब कुछ मैं प्रवाइट कर रही हूं यापर आज का paper one बहुत easy था, जो आपने पढ़ाया था वही आया था, RCDI बर very easy, so that's great, congratulations then आपका पढ़ाया हुआ बहुत कुछ आया, very good and आपकी वाइस paper one अच्छा हुआ ICT में क्या questions आया थे ICT में एक terabyte वाला question था, DNS यानि की domain name system ठीक है यह check कर लीजिए सबका सही है और PDF यानि की portable document format answer रहना था इसका यह भी ठीक है आपका और tools compliment मैंने समझा दिया आपका DI आपके वाला ही आगया, very good मतलब मैंने जितने DI दिये हैं आपने quiz course में और हर जगा, साभी courses में वहीं से आया है, तो आप देख लो ठीक है, बहुत best है अगर आप कोई 2019 की भी त्यारी कर रहे हो तो उन learners को या अपने juniors बगारे को जुरूर बताना की मेरा course already launch हो चुका है, अब initially उसके fees कम होती है, तो if you want you can join ठीक है, on a whole पेपर 1 बहुत अच्छा था बात करती हूं, पेपर 2 की तो कुछ जो students है पेपर 2 के वो कह रहे हैं पेपर 2 में, जो computer science का पेपर 2 वाला उनका थोड़ा सा लगा कि ऐसा नहीं है, पैटन फोलो नहीं हुआ उन्होंने जो बताया, पेपर 2 का आप पूछतो ना मैं बता रहे हूं, पेपर 2 का सेम पैटन यह नहीं फोलो हो रहा, structured way में कि इतने questions यहां यहां से आएंगे कहीं से भी कुछ भी पूछ रहे है पेपर 2 में भी, previous year से ऐसा कोई मतलब यह नहीं है कि previous year आपने देख लिए उसके अंदर पदा चल गया कि यहां यहां से questions आ रहे है ऐसा कुछ नहीं है, जैसे पेपर 1 का pattern कहीं से भी कुछ भी उठके आ रहा है, विल्कुल वैसे ही पेपर 2 का pattern कहीं से भी कुछ भी उठके आ गया है, बट इस इसके अंदर वन स्टॉप solution पेपर 1 और पेपर 2 आपको कराया जाएंगे आने के अदमी पे जिए आप बूस्टर को फॉलो कर लीजिए ठीक है और आज मैंने data interpretation का कोर्स यहां पर लांच कर दिया जिसमें है 5 questions और एक practice question आप मुझे में से जितना बढ़े पढ़ाया है वहां से आ रहा है free courses में से भी बहुत help हो रही है so that's awesome और लास्ट में यही advice दोंगे teaching, research और reasoning की उपर command रख लो जिन जिन का paper बजा है इन तीनों category को अच्छे से कर लीजिए teaching में से भी concept based question है आसा कोई नहीं रटा मानने वाला किसी book में से उठके आ जेगा book कुवे से कोई language नहीं आ रही है conceptual questions है so now classes देखते रहिए यहाँ पर जरूर follow कर ले ना facebook पर जाकर group join कर सकते हो subscribe के साथ बला ऐकन को दबा दीजिएगा thank you have a nice time all the best दिन का भी exam next